में मिलने के आदत है उनकी कविता सुनने के लिए या उनका कथापार सुनने के लिए या उनने पढ़ने के लिए और यह बहुत अच्छा तरीका नहीं है किसी कविय या कथाकार से मिलने का लेकिन जिस तरह के हालात में हम रह रहे हैं उनमें बार बार कवियों और कथाकारों को एक दूसरे रूप में सामने आना पड़ रहा है और वह है कविता लिखने या कहानी कहने बोलने और लिखने की आजादी की हिफाज़त करने के लिए अपने माध्यम से निकल कर एक दूसरे माध्यम में बातचीत करने का मुका हम यह बिल्कुल नहीं चाहते थे कि इस तरह की प्रेस कांफरेंस हमें करनी पड़े लेकिन पिछले पांच साल में कई बार इस तरह की प्रेस कांफरेंस हमें करनी पड़ी है और यह एक और मौका है आप सब ने सुना होगा असम में कवियों और लेकों का एक समूँ खुद को मियां पोईट्स की रूप में आइडिन्टिफाई करता है और उसने जो तहरीक चलाई है गांदोलन चलाई है उसे वो मियां पोईट्री कहता है हिंदुस्तान में इस तरह के कविताई आंदोलनों की या सहतिक आंदोलनों का इतिहास रहा है उसके बारे में अशोग जी और गीता बात करेंगे लेकिन यह प्रेस कॉन्फरेंस लेकों, कवियों, कलाकारों और बाकी लोगों की तरफ से इस बात को लेकर फिक्र जताने के लिए की जा रही है कि अगर एक कवी या कुछ कवी या कुछ लेखक अपनी अभिवेक्ति का एक तरीका निकालते हैं या खुद को खास तरह से पहचानते हैं, तो उन्हें देश द्रोही या असम्या विरोधी या किसी समुदाय का विरोधी घोशित करके उन पर मुकदमे करना, उनके खिलाफ नफरत का अभियान चलाना और उनका लिखना मुश्किल कर देना, बलकि उन्हें छिपने के लिए ब कर देना, यह प्रेस कांफरेंस उनके साथ एक जुटता जाहिर करने के लिए की गई है, और इस प्रविर्टि पर चिनता जाहिर करने के लिए, और बाकी लोगों से अनुरोध करने के लिए, कि उन्हें अभिवेक्ति के सोधनत्रता के, अधिकार के पक्ष में खड़ा होना मैं अनुरोद कर रहा हूँ हर्ष मंदर से कि वे बहुत संक्षेप में लेकिन इसकी प्रिष्टमू में बतलाएं क्योंकि वे लगातार संपर्क में हैं मियां पोईट्री से जुड़े हुए पोईट्स के कि अजिव ए Calling, ए मिंघ अर्फ, इन कि एंव इवकोब्र हमक Calling, श्यूν टॉबट् mr. Captain備. इस यह लेकिन, कि तॉज़ें ऐस्वी देस्देंग लगात्मिल, बहुत बतलाएं के लिजकितन, कि अगात्य हरांदी ने допुशूब में जए mêmes थनले च Cum Laud Sum Praud, फेयुर्स्काफिटingen पन्हों़ों और जबाट्ट्सकाउय। सुम्हाइटिय। रौतेस्तों प्रेस्टी University are known, where would we in the world be, we would be greatly accomplished without Black protest poetry, without Dalit protest poetry, without any Speaking, we would be equally accomplished with । बीज Penal देप OWL फटर से फ्वरन के वे क्य tract में मत तेख की जैने लिदी देपली मुसलिम में है स्वेटी षार, और से बीया, और से आ circulating बीया कोडियत y सीवेड़िया कि ए दूं और बहुरा नाम अट भीन टे रे लिए काशिते ही के अजिसके व्या मैं आप से वीक्थे वीक्तु मुझा भी मुझा टेट है यहां मेट घज्क बिंक आप बेस्टा करें को बिंके लिए और खोग्राद समय। just as my father, grandfather, great-grandfather and yet you detest me, my mother, for who I am yes, I was dropped on your lap, my mother you can't trust me because somehow I have drawn this beard somehow I have slipped into a lungi I am tired, tired of introducing myself to you I bear all your insults and still shout, mother, I am yours where did I, what did I gain by, sometimes I wonder what I did gain by hauling into your lap I have no identity, no language, I have lost myself, lost everything that could define me and yet I hold you close, I try to melt into you I need nothing, my mother, just a spot on your feet open your eyes, mother, open your lips tell these sons of the earth that we too are your brothers so, so this is, this is Nia poetry and to her utter, to her utter amazement and anguish we find that nine of these poets have been charged with criminal charges grave criminal charges, including 153A which is inciting hatred between communities 153A is not something that Sajid Pragya or Yogi Adityanath or Home Minister Amit Shah are charged with after all the hate speech that Just two more lines about the context of this book as poetry and the National Register of Citizenship that we have seen I was reading the papers yesterday and my friends are telling me from Assam that even in the fury of one of the worst floods that Assam has seen and we all must remember our brothers and sisters in Assam at this moment people are still refusing to leave their homes even as the waters rise because they say this is the last evidence we have that we are citizens of this country while they are fleeing, the only thing that they really want to seize is their documents and these documents are treacherous documents just a few days ago I was in Assam meeting every family is just amazing one spelling mistake you know when you are writing the name in Bengali a Bengali name in English there is an extra H or an extra A or somebody say Mohammed Afrazul Khan and then you just say Afrazul Khan and that is enough for you to be in a detention centre declared a foreigner people are committing suicide people are in a kind of distress and if you are not even allowing this lament to come out in the form of poetry then where is this Republic of India going? the last thing I wanted to say was that yesterday once again Amit Shah, home minister said that they are going to extend the National Register of Citizens to the entire country he said not a square inch will be left I can hardly think of anything more terrifying for India the Indian Republic as we understand it the secular democratic constitution on which we are founded will be destroyed if they persist in this direction because it is clearly targeted at one particular religious community because other communities are being protected under the citizenship bill that is being proposed so in a sense if you are of Muslim identity in any part of the country are you going to be forced to produce documents maybe dating back to 1950 which will be presented before this uncaring and hostile bureaucracy what are we doing, where are we going, what are the consequences of this listen to the voices of our courts and think about where the leadership of our country is taking us at this moment thank you what happens when you produce poetry you cut off a vital connection all of us have since childhood when we learn language, its sounds and meanings and the cultural markers the language comes with you cut off the connection we have with the ways in which we see the world and ourselves the Mia poets have been harassed with police complaints they have been called a threat to the Assamese people and the security of the nation police complaints against poets pressure to silence poets in times like these when something like this can happen we have to begin with expressing solidarity with these poets we have to say write speak we are with you but this is a solidarity that demands that we understand what is happening here first there is the attack on freedom of speech you will all recall in 2016 the Madras High Court when dealing with the Peruma Murugan case said let the author be resurrected to do what he does best which is right the judgment also summed up Voltaire's idea which I think we should remember is essential to any democracy I may not agree with what you say but I will defend to the death your right to say it second there is the targeting of protest the crushing of dissent these are poems that Muslims of Bengali origin in Assam have written to describe the discrimination they face in their day to day lives the power of this cultural resistance lies in drawing attention to actual experiences of discrimination the power of this resistance lies in the languages used as an ECS but also dialects the power of this resistance lies in the fact that it is not one or two poets but many and the power of this resistance lies in dignity politics saying Nia may be an ethnic slur for you but look I am reclaiming the word I am proudly declaring I am a Nia and at this point let me read just an extract from a very powerful poem a very good poem which is all we should care about if we are readers writers and citizens write down I am a Nia Hafiz Ahmed write write down I am a Nia my serial number in the NRC is two zero zero five four three I have two children another is coming next summer will you hate him as you hate me write I am a Nia I turn waste marshy lands to green paddy fields to feed you I carry bricks to build your buildings drive your car for your comfort clean your drain to keep you healthy I have always been in your service and yet you are dissatisfied write down I am a Nia a citizen of a democratic secular republic without any rights my mother a devoter though her parents are Indian third the poems are being targeted not only because of drawing attention to discrimination but also because some of them are written in dialects that belong to the communities at the heart of this country's diversity at the heart of this country's culture is the fact of multilingualism Assam is a good case in point something of a mini India with numerous linguistic communities what happens to all these voices if they have to face the chauvinism of a standard or majority language our diversity our culture that we like to boast about will be torn to shreds finally the context in which this is happening at the end of this month Assam will publish its final national register of citizens the plan is to identify undocumented migrants from Bangladesh but the NRC will leave huge numbers of Indians stateless the NRC has also targeted poor minorities of Assam mostly Bengali Muslims and Hindus who are easily stereotyped as Bangladesh add to this the current prevailing ideology that is inciting multiple axes of chauvinism language community caste together the objective is to break up a united opposition to the NRC so this is what we stand up for now we have to combine cultural resistance with the resistance against the NRC we know from what Mr. Ahmed Shah has said yesterday that what is happening today in Assam may well happen in the rest of India tomorrow we have to resist all attempts to exclude our people from citizenship and as part of this resistance we must insist on our diversity of language community level cultures on freedom of speech and other constitutional rights in Assam I've read this Kavita before I मुझे कविता की इस समूव का पता नहीं था इन कवियों का और सबसे पहले तो ये अच्छी कविता है ये विरोध में हैं, प्रोटेस्ट में हैं, अच्छी कविता हैं, अकसर प्रोटेस्ट में खराब करता लिखी जाती है और हम लोग को कई बार इसका पचाओं भी करना पड़ता है नहीं पच्चरी, प्रोटेस्ट हो है कविता खालाब से लेकिन इस बार कविताएं भी अच्छी है और प्रोटेस्ट की तगड़ा तो इसकी दोहरी, इसके दोहरे बचाओं की ज़रूरत है जब मियां कवियों ने अपने भावनाओं, अपनी स्थिती, अपनी हालात को बयान करने के लिए अपनी एक बोली चुनी तो मेरे हिसाब से उन्हों ने भारती लोकतंद्र को एक बार फिर जिद्ध किया जो लोकतंद्र बहु भाशिक और बहु धार्मिक लोकतंद्र है और जो अफिवेक्ति की आजादी अपने संविधान में देता है हम लोग जो पही होंगे यहां जो हिंदी भाशी हैं, हम यह ना भूलें, कि स्वया हम हिंदी में शारीस बोलिया और यह संख्या मेले अपने बैठे बैठे यहां नहीं बनाई है, यह जनगर्णा आयुक्त की रिपोर्ट में दे गई है कि हिंदी में शारीस बोलिया, कि सुची भी दिए तो हमारी कोई भी भाशा एक बोली पर आधारित भाशा बनी है, हर भाशा अनेख बोलियों से बनी हुए है, और अभी भी वो बोलियां सहुभा किसे जीवित हैं, एक People's Survey of Languages अभी हाद में हुआ था, इसमें बताया गया कि भारत में अभी साथ सो तीस से अधिक भाशाएं जीवित हैं, कुछ के बोलने वाले सौ हैं, और कुछ के बोलने वाले करोण, यह अंतर है, लेकिन वो हैं भाशाएं, तो जब एक छोटे भोली के समूह के लोग, अपनी तकलीफ, अपना दर्द, अपनी पीड़ा व्यक्त करने के लिए एक बोली का सहारा लेते हैं, और उसमें अच्छी जवता लिखते हैं, तो मैं फिर कहता हूँ, यह भारती लोकतंत्र को एक बार फिर से सिद्ध करना है, और जब राजी या जो भी उसकी शक्तियां हो, इस अभिव्यक्ति को रोखने के लिए, इस अभिव्यक्ति को दबाने के कानून का सहारा लेकर इन के खिलाफ तुनिया भरती धाराओं में मामले दर्ज करता है, तो वो भारती लोकतंत्र का की विभलता और पतन को व्यक्त करता है, यह भारती लोकतंत्र नहीं हो सकता, जो अपने लोगों को अपना दर्द व्यक्त करने की आजादी भी नहीं तूसरी बाद, ये हम गांधी जी के एक सो पजासने वर्ष में हैं, उनका एक प्रीभजन था, वैशनव जन, जिसको हम अक्सर गाते गुंद बुनाते को हैं, पर उसके अर्थ पर गौर नहीं करते हैं, उसमें कहा था कि वैशनव जन तो वही है, यानि धर्म पलाएंड़ ज वेक्ति वही है, जो दूसरे की पीरा को समझता है, पीर पराई जाने दे, जो पीर पराई दूसरे की पीरा नहीं जानता, वो मनुश्य काहे का, और वो धार्मिक वेक्ति काहे का, और मैं कहूं कि वो लोगतांत्रिक नागरिक भी काहे का, हम सब इसी लिए ये सब हैं, यान करते हैं कि हम से कहा जा रहा है कि हम को पीर बराई जिंता नहीं करने ही जाहिए वो तो जिंता और नहीं गरें रहे हैं आप सड़क पर किसी से मिलते हैं उसका जो दर्द है वो कौन जाने का अगर हम अब इस दर्द से मुख मोड लें तो दूसरी तरफ इसका अर्थ ये भी है कि हम पराई पीर से मुख मोडने के लिए मजबूर किये जा रहे हैं और तुद्भाग ये है कि ऐसा करने में बड़ी भूमिका लोकतांत्रि धंग से जुने गई सरकाव किया है तीसरी बात इसका जिक्र हर्षमंगर ने किया था कविता तो प्राजीन काल से भारत में ही और अन्यत्र भी एक तरह का सत्याक्रह रड़ी है उसने राधी जी ने तो सत्याक्रह बात में किया है लेकिन अगर आप कविता की परंपरा देखें तो वो सत्याक्रह की परंपरा है और हमारे पड़े से पड़े कवियों ने ये सत्याक्रह किया है अगर कविता ने किया है तो तुलसी दास ने में किया है तूलसी कास ने भी कहा, कहर वाया है राम से, जब आयोज्या में राम राज इस्थापित हो गया, तो राम संबूध्या करते हैं नागृकों को, और ध्यानरिकी बात है कि कवीता में करते हैं, वो आज जैसा निपट गढ़ नहीं बोलते हैं, माश भी ने गार्ड़ गर्णीism तो बिना भय के मुझे बरजना, यानि बिना भय के हमें टोकना, कवियों का काम टोकना है, आपको अच्छा लगे तब भी हम टोकनेंगे, और बुरा लगे तब भी टोकनेंगे, क्योंकि यह हमारा काम है, कविता हमको जे सच हमें समझ में आता है, वो बोलने का के लिए विव यहां आपको नहीं पसंद आपका सच तो सच और कवियों का सच नहीं है कि किसी शक्तिशाली का या मालिक का या कानून का सच तो सच है और गंगा का सच सच नहीं है, ये तो बहुतिक स्थर पर हास्यास्पत, नेतिक स्थर पर दैवींः और लोगतांत्री की स्थर पर चिंतनिय होगा। हमको सच की बहुलता में भी भरोसा करना चाहिए, इस देश ने अपनी पूरी परंपरा में ऐसा किया। और इसका उते किया गया भूकी प्यृधी और भी उतने सौर दिगंबर प्यृधी और नव्य काविकी प्यृधी, ये सारी प्यृधियां जो थी, ये प्रोटेस्ट करके भी, असहमत होकर भी, अपने से पहले वालों से अलग राह थोच कर भी, स्थापित हुई हैं। इसलिए कविता में असहमती नहीं होगी, तो और कहां होगी, अब तो संभवतर संसद में भी असहमती के अवसर कम होते जाते हैं। तो अगर सारे इदारों में असहमती धीरे धीरे घट रही होगी, तो खुदा के लिए कम से कम उसको साहित्य और कलाओं में तो बची रहने दीजिए। और आप कितनी ही कोशिश करने, उसको दबाने की, वो बची रहे की, क्योंकि वो भारती परंपरा, भारती जीजीशा और भारती लोग तंत्र का केंद्रिय तक्त्व है। और इसलिए हम इन, और आप देखें, इन कविताओं को पढ़िये, इतमें अपने भूभाग, अपनी जमीन, ये नदियों, सहायक नदियों के कछारों में रहने वाजे लोग हैं, जुर का घर हमेशा बाढ हमें आता रहता है, और फिर भाग करका हैं, और मकान बनाते हैं, क सुनाता हूं, the language of earth is the same everywhere, और ये धर्ती की भाषा बोल रहे है, धर्ती राज इसे पड़ी है, धर्ती लोकतंग से भी और धर्ती धर्व से भी और इन सबसे पहले से थै, उस धर्ती का अनुराग, उस धर्ती का प्रेम इस कविता में बोल रहा है, और ये कहना, you see there is a lot of othering going on, in a massive way, now these are the new others, literature has been insisting all through, that this is a false dichotomy, dichotomy between us and them, literature teach you one simple lesson, that is, they are us, we are them, that there is really no difference, the language of earth is the same everywhere, that's what they are pleading for, and I think we should stand by them, not only as poets and lovers of poetry, but as human beings, as in Indians, because what they have done is to prove, bring to the table of judgment, how strong is Indian civilization, Indian tradition and Indian constitution, thank you. अनिया कविता पर एक आरोप यह है कि एक साजिश के तहर एक खास तरह की पहचान काव रहे हैं, और ये असमिया पहचान से अलग है, और इस तरह असमिया पहचान को चुनागी दे रही है, जैसा यहां पहले खाया गया, अपर भार्ष ने कहा, भाकिलोगा ने कहा कि जो कुछ भी अभी हो रहा है उसका एक खास संदर्ख है, और वसंदर्ख है NRC, असम में उन लोगों की भहचान करना जो असम या नहीं है, ऐसे लोग जो असम में बरसों बरस से रहते चले आ रहे हैं, दश्कूं से रहते चले ऑधार रहे हैं, उन्हें इस साबिद कऱणा है के वे असम के हैं, वा जैसा कल, भार्त िव्यम्जी ने कहा है क्या भारत में हर जगह ये परपिया जोर्वाइड है जी है, इस बेच ऐसे लोग जो कुद को मिया कह ոे लोग जानते हैं, जो हिंदुस्कान में रहते हैं, क् एक आदर सूचक और समान सूचक शब्ट गुआ करता था लेकिन भारत में रहने वारे मुसल्मान यह जानते हैं कि मिया को दरसल उनका अखमान करने के लिए और उनको काली देने के लिए भी समझते जाता है यह बात भारत में सबसे पहले डलितों ने कही है कि जिस पहचांद से आप हमें नीचा दिखाना चाहते हैं हम उस पहचांद को कबूल कर रहते हैं और हम खुद को नीचा मानने से इंकार करते हैं जब हम ऐसा तर कहते हैं तब प्रपिलोग की शुरुवात होती है तलित कविता ने भी बतला ए, तलित साहतनी भी बतला ए, तलितर राज़नी दिनी में भी बतला ए कि उनको तलित कहरे जाने में पिसी शर्म काड़ नहीं, उसी तरफ मिया कविता से जुड़े ग्युरे सारे कवियों ने कहा checking in that है बल्कि हम उसको अपना रहे हैं एक आरूप यह है और यह असम के बहुत समझदार लोग भी लगा रहे हैं कि जब एक फार्शा मौजूद है असमिया तो वे इन खास तरह की जबान क्यों निकाल रहे हैं जिसको मिया जबान कह रहे हैं यह आप भारत में हर जगर हर कोई जानता है कि यदि आप सड़क के इस तरफ हैं तो आप एक इस्वें की भाशा बोल रहे हैं और सड़क के उस तरफ हैं तो उसी भाशा का एक दूसरा रूप बोल रहे हैं यह तो सड़क के इस तरफ और उस तरफ होता है, फर्ट होता है, और दूसरे कि इस बात की छूट हमेशा लेटों और सही स्थिकारों को है, कि जो भाशा आप समझते हैं मैं उसके एक अलग भाशा का निर्मान कर सकूँ बलकि उनका एक काम भी यही है कि वे एक भाशा का निर्मान करें यह काम चित्रकारों में लिखिया है वरना नए चित्रकार पैदा ही नहीं होते वरना पिकासु इस चित्रवाशा में चित्रकराश कर रहे थे उसको भी दोहर जा सकता है कि यह तो हम समझते ही नहीं भारत में भी ऐसे चित्रकारों को हम जाते हैं इस लिए आलोफ की क्यों मियां कविता एक खास ठरट tow की भाषा में लिखे जा रही है क्यों असमिया में नहीं लिखे जा रही है इस भाशा मेन लिखे यह कई समझदार जोट कर रहे हैं और यह सुल्टक्र थिन योगों को बहुथros Alfần dal प्रियास है कि अज्वान कौन सी में नo है है यहां प्रियास नहीं कर रहे हैं बल्कि उनहें ब्राइट करें उन्हें असम्या दिरोधी और देश दिरोधी भूशिक कर रहे हैं यह बहुत जिंदा की वाफित ऐसा अशुप वाजपेजी ने का यह तर असल भार्टिय दोटन्त की वहावना के इच्छा है लो हम सब लोग तुर यह यहां एकठ्छा है वह इन इस अधिकार के वक्षण होई और उनकी इस डावल के साथ वह इसताशा में लिख सकते हैं इस तरह की कविता लिख सकते हैं भार्ती मैंitten हैं त्योटी बिल्मनुष्य है, इसलिए उन्हें भोलने, लिखने, और जिन्दा रहने और इसलिए से रहने का बूरा हाट है. जिन्दालोंष्य प्लेट नाटत लन्हेंट जे रहने, तैन्नुष्य प्लेश चत्वार्ग्थ्य लिखना में, व्यृ च्रूंटेश्य। लेग्श लाटत रहने, व्यृ और आपना बूराइब, जिन्दाने, वोज जञा लेखने को तो दो बिल्हें लोने, जितना लुट् जो जो प्रवब राप्र, जो झाल प्राप्ट घ्ट अप्राप्र, आ है अम्या, जो मिया, विस्त पॉलकता, इन नापपुः इंड़ के विछ स्विटिज़ां कि लिव शुकॉट इन रिवाग मेंट प्राप्र इंड़ ख्राफिट इन मेवाः सबंसरी एकाल में समिलक वbay दुलाइंसरींग stret प्रॉब बीर्फीश को अबेस संहां को अबिश प्रॉण थ99 को प्रॉट झाल झाल